आज का टॉप गेनर Stock, आज का टॉप गेनर Stock की फुल एनालिसिस हिंदी में चलिए बता दें दोस्तों। जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है आपको सात लाख अट्ठासी हजार दो सौ छिहत्तर, सात लाख अट्ठासी हजार दो सौ छिहत्तर करोड़ का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और फ्यूचर में आज खूब कमाई करवाई दोस्तों। फ्यूचर में जिसने भी सुबह सुबह का कॉल पकड़ा वो आज माला माल हो गया दोस्तों। जी सात लाख अट्ठासी हजार दो सौ, सात लाख अट्ठासी हजार दो सौ छब्बीस करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन और फेस वैल्यू जिसका पाँच रुपया दोस्तों। ये बहुत जल्दी ही स्प्लिट होने वाला भी ये Stock है और इसलिए कि इसकी जो प्राइस है कम हो और ज़्यादा से ज़्यादा लोग खरीदे। ये पांच भागों में अभी, अभी दो, दो पे एक, सॉरी, एक पे दो स्प्लिट हुआ था, अब ये एक पे पाँच स्प्लिट होगा। एक का एक पाँच का रेशियो, मतलब ये पाँच जो है ये एक इसका फेस वैल्यू हो जाएगा, पांच भागों में ये डिवाइड होने वाला दोस्तों। टीटीएम इसका छब्बीस, टीटी, टीटीएम इसका छब्बीस पॉइंट सिक्स टू है और बुक वैल्यू इसका एक सौ इक्यासी रुपया बासठ पैसा। डिविडेंड एक one point four four percent और पीसी है इसका thirty one point seven nine और पीबी इसका टेन पॉइंट थ्री वन। जी दोस्तों, और इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन अभी भी लगभग सात लाख अट्ठासी हजार करोड़ का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। बेटा इसका जीरो पॉइंट सेवन फोर है और T T M P S P five fifty one point one two है। और इसका आज वैल्यूम, आज का वैल्यूम दोस्तों मैं बता दूं आपको इकसठ लाख पैंसठ हजार चार सौ बारह वैल्यूम इसका ज़बरदस्त और इंट्राडे में कमाई किया। ऑप्शन के बाई कॉल में, कॉल बाई में और फ्यूचर, फ्यूचर के आपको बाई में ज़बरदस्त कमाई करके दिखाया। आज का गेनर Stock जो आपको मैं बता दूं इसकी पूरी कुंडली, और ये IT sector का है और ये IT sector का Stock जो हम आपको बता दें जिसमें निफ्टी फिफ्टी का बहुत में इसका इंक्रीज होने में बहुत बड़ा योगदान है दोस्तों। जी निफ्टी फिफ्टी का ऊपर ले जाने में आज IT sector के Stock का बहुत बड़ा योगदान है। और निफ्टी बैंक निफ्टी के जो बैंक है उनका भी बहुत बड़ा योगदान है, जिसमें आपको ICICI bank, SBI bank, HDFC bank, आपको एक्सिस बैंक और सिर्फ और सिर्फ पंजाब नेशनल बैंक को छोड़कर जी। और ये निफ्टी निफ्टी को आगे ले जाने में बहुत बड़ा योगदान है निफ्टी बैंक का, जिसमें आपको IT sector का एक स्टॉक उसका भी बहुत बड़ा योगदान है, जो आपको अठारह एक सौ सॉरी अठारह सौ अठारह सौ बत्तीस रुपया, अठारह सौ बत्तीस रुपया का निचला स्तर जैसे गया, उसके बाद हम समझ गए कि अब ये नीचे जाने वाला नहीं है दोस्तों। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों इन्फोसिस इंडिया लिमिटेड की। अठारह सौ बत्तीस रुपया की जैसे ये बॉटम पकड़ा, intraday tech Mumbai MBA BK Singh का वादा था कि आज एक ऐसे स्टॉक के बारे में बताएंगे जो आपको आज माला माल करेगा। इन्फोसिस इंडिया 1832 में इसका बॉटम पकड़ा और फ्यूचर में इसको बाई किया और उसके बाद मैंने आपको 1875 में इसको सेल कर दिया। अब ये मैं फिर एक बार 1875 में मैं बाई किया हूँ और इसको मैं बेचूंगा, आपको समझ लीजिए 1875 में बाई करने के बाद मैं बेचूंगा इसको 1890 रुपया में। जी हाँ, 1890 में मैं बेचूंगा और नहीं बिक पाया तो कोई बात नहीं, इसलिए कि हम तो कमा चुके हैं दोस्तों। अब रह गया कि इसकी कल का क्या होगा इन्फोसिस का और ये आने वाले समय में क्या करेगा वो भी आपको हमें बता दूं। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि इसका ये जो इसका लेवल जो है आपको 1821 रुपया का बहुत ही ज़बरदस्त ये बना रखा है। और ये कभी भी, ये कभी भी दोस्तों आपको मैं बता दूं कि ये कभी भी 1850 रुपया, ये मैं अब, अब मैं इसको 1875 में ख़रीदा और मैं 1878 में बेच दिया। अब मैं इसको पुट खरीदना हूँ, पुट खरीद, पुट मैं खरीद लिया 1850 में। इन्फोसिस इंडिया लिमिटेड का पुट हमने खरीद नहीं बेच दिया 1850 में, सॉरी 1850 में पुट को मैंने सेल किया दोस्तों। अब देखते हैं किस्मत। Intraday tech Mumbai MBA VK Singh किस्मत की बात नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ शेयर मार्केट में टेक्नोलॉजी काम करती है दोस्तों। और टेक्नोलॉजी जो सही बताते हैं वो है सिर्फ intraday tech Mumbai MBA VK Singh का चैनल। और अगर पहली बार आए intraday tech Mumbai MBA VK Singh channel पर तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, अभी तक नहीं किए तो। आज की कमाई और आज का top gainer stock of Nifty, today's top gainer stock of IT sector is best stock to buy today, Infosys India Limited. अगर आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब किए हैं और फॉलो करते हैं दोस्तों, तो मैं बता दूं कि डिलीवरी में जो लेकर रखे हैं Infosys India, TCS, Tech Mahindra, Wipro और टाटा एलेक्सी, बिरला सॉफ्ट, सोनाटा सॉफ्ट और एक फर्स्ट सोर्स टेक्नोलॉजी और विशेष इन्फोसिस जो पेनी शेयर जिसकी हम चर्चा करते हैं दोस्तों, पेनी शेयर IT sector का पेनी शेयर विशेष इन्फोसिस में हमारा विशेष नज़र है दोस्तों। और आज से नहीं है ये विशेष नज़र, हम हमारा लगभग पंद्रह सालों से है विशेष इन्फोसिस। जब ये हमको बहुत नुकसान दिया था दोस्तों, बहुत नुकसान दिया था, लेकिन जितना नुकसान दिया था वो अब उसकी भरपाई हमने बहुत पहले कर लिया। और इसको लगातार मैं बाई कर रहा हूँ, लगातार बाई कर रहा हूँ, लगातार बाई कर रहा हूँ। किसका? विशेष इन्फोटेक्निक। और एक मेरा और मेरा favourite stock intraday tech Mumbai MBA VK Singh का फेवरेट एक आईटी सेक्टर का फर्स्ट सोर्स बिरला सॉफ्ट और Sonata soft, Gentech, Gen technology, Gentech technology छोड़ना नहीं दोस्तों, अगर छोड़ोगे तो पछताओगे। लेकिन आज इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे Infosys India Limited. Infosys India Limited is the best gainer stock of Nifty fifty is only Infosys. My favourite today's stock only Infosys. Infosys technique technology of India, information technology का बादशाह इन्फोसिस। इन्फोसिस जो टॉप, आज का टॉप निफ्टी फिफ्टी का आईटी सेक्टर का इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का इन्फोसिस इंडिया लिमिटेड जो 1875 पे हमने सेल किया और फिर हमने एक दो ट्रेड डाल दिया, दो ट्रेड मैंने डाला, फिर अभी दो ट्रेड डाला, एक पुट में सेल और एक फ्यूचर में बाई। और ये मैं देखता हूँ दोस्तों आज क्या होता है। तो मैं अब तो प्रॉफिट बुक कर लिया हूँ और थोड़ा सा और एक रुपया पचास पैसा और बढ़ता है तो मैं सतहत्तर अठहत्तर में बेच कर निकलूँगा। और मैं इसलिए वीडियो बनाया कि हमारी सॉफ्टवेयर पे ये आ गया था, सुबह आ गया था, लेकिन हम मैं बोला था आपको कि एक घंटा इंतज़ार करने के बाद एक ऐसे स्टॉक के बारे में बताऊंगा, लेकिन हमारी ये वीडियो आपके पास थोड़ा देर से पहुंची है, लेकिन कोई बात नहीं, जब जागो तभी सवेरा समझो। और ये स्टॉक नहीं दोस्तों, ये आज की कमाई का सबसे बड़ा बक्सा भरने वाला, तिजोरी भरने वाला आईटी सेक्टर का आज माला माल कर दिया Infosys Technic India Limited. Nifty fifty का बादशाह, Nifty hero of hero of Nifty fifty is of Nifty fifty is Infosys Technic India Limited. जी दोस्तों, today's hero of IT sector is Infosys India Limited. आज का निफ्टी फिफ्टी का हीरो स्टॉक जान लीजिए कौन है और कमाई कितना कराया दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।